जहिन बच्चो आज हम करेंगे अपना एक बहुत छोटा सा टॉपिक और बहुत शॉट वीडियो होने वाली है जिस वीडियो में आप लोगो बताऊंगा सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि कहीना कहीन जो एनर्जी है यह बेसिकली वर्क के थ्रू ही आई है जैसे आप लोगों ने हम लोगों ने टेन क्लास में हम एक डेशन डेफिनेशन पड़ते थे एलेक्ट्रिक पुटेंशल की दावाउंट ओफ वोग डन इन मुविंगा यूनिट पॉसिटिव चार्ट रम इन जिन्दगी नहीं याद रखना बुक्स में ले ले चाहें अधमचिन में ले चाहें एक्स्परम्टर अनलेसिस में जो इन्फिनिटी होता है उस पे पोटेंशल एनरजी हमेशा जीरो होती है तो हमेशा हम रेफ्रेंस इंफिनिटी का ही लेते हैं क्योंकि अगर हम किसी एक इसकी दूसरे पॉइंट का अलेसिस ले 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 तो इसकी पोटेंशल एनरजी यूटी हम कभी इन दोनों को जाक लिने निकाल पाएंगे हम जो निकालेंगे वह इन दोनों का डिफ्रेंस होगा यूटू माइनस यूवन लेकिन अगर हम एक पॉइंट को इन्फिनिटी लेत हो इस केस में जो ये तो जिरो हो जाएगा खाली ये क्या बचएगा यूपी माइनस जीरो तो ये क्या कैएगा बैसिकली जो डिर sebenlas grade डियूटी के बराबर होगा तो याद रखना इन्फिनिटी लेने से फाइदा प्रवाइज नहीं करते हैं कोई बीची अगर इन्फिनिटी पर बेस होती है जिनकी फोर्स बहुत ज़ादा बढ़ जाएगी तो इंफिनिटी पर एनरजी जीरो हो जाती है तो मैंरे अविद कर रहा हूं कि बेसे के लिए आप लोग याद करिए कि जितनी भी conservative forces होते हैं उनके लिए जो change in potential energy होता है वो सीधा work के equal होता है किसके equal होता है work के और अगर हमारी conservative internal forces है तो ये negative of work होता है क्या होता है negative of work याद रखिए मैं फिर से लगता हूँ कोई बात नहीं याद रखिए इस case के लिए ठ ठीक है तो जितना भी हमारा फिर से बताओ जो भी हमारा जो भी हमारा change in potential energy है वो negative of work होता है negative of क्या होता है वर्क याद रखना यह जो भी conservative forces है यह फॉर्मुला उन ही के लिए वैलिड है किसके लिए वैलिड है conservative forces के लिए conservative forces वो होती है जो सिर्फ और सिर्फ अपनी पोजिशन पर डिपेंड करती है अपने पास पर डिपेंड नहीं करती जिनके लिए round trip पर क्या हो जाता है जीरो हो जाता है यह मैंने आप लोग को और बहुत बार पढ़ा हो है ठीक है चलिए ए क्या होता कि कभी कभी क्या होता है कि हमें दिक्क्त आती है तो यह इसका proper accurate बिल्कुल ऐसा डेरिवेशन है जो आप कहीं बना सकते हैं चलिए अब देखिए इसको आधकर आप सामने हैं लेकिए माल लीजिए कि मेरे पास एक मास मन यह है और बिलकुल इससे सटा हुआ एक मा मास है और इन यह दोरों मास कहीं दूर बहुत इंफिनिटी अपड़े में बहुत दूर पड़े में और मुझे पॉइंट पी पे एक सिस्टम बनाना है और मेरा सिस्टम कुछ ऐसा दिखना चाहिए जहां पर मेरा M1 से आर डिस्टेंस की दूरी पर कौन इस्टैबलिश हो हो जाए M2 मैं कुछ ऐसा सिस्टम देखने जाता हूं एक बाव बताइए तो सबसे पहले आपको किसी एक पॉइंट पहले एंवन प्लाना पड़ेगा और मैंने आप लोग बास सिखाई थी अगर कॉलेज में कोई पहला बच्चा आ रहा है तो ना तो उसे कोई दोस्ते करन इसको कि हाँ कोई मास बैठा ही नहीं है अगर यहां पर कोई मास रख रहा होता तो और सीन कुछ और होता तो इसको इसको इस पॉइंट पर स्टाबलिश करने के लिए आपने कोई भी वर्क नहीं किया यानि कि ग्राविटेशनल वर्क फर मास वन इस ओल्मोस जीरो आपने उसके लिए कोई भी वर्क नहीं किया कोई भी वर्क ने क्या लेकिन अब देखे सुनिए अब आपका रेफरेंस पुरा बदल चुका है अब माल लेते हैं कि यहां से हमारा यह कोई मुझे यहां से सको आड़ डिस्टेंस पर लेकर आना है और यह मेरा इस तरफ पोजिशन लगाने पड़ेगी नहीं लगाने पड़ेगी इस केस में क्या होगा वो आटोमेटक ली वो वाला मास उसको अट्रैट करेगा अब आप देखिए इसके जो फूर्स लगने वाली है वह इस तरफ तरफ लगने वाली और हम लोगो पता है कि जो ग्राविटेशनल फूर्स है उ हो क्या होता है जी खिए गतूक्र अफ आ फैसप 146 अपर कि कया होटा यहां इनका इसको क्रोगना पहले एक्स्टन एक्स है थड़ा सा अगए गये ईद से inspirporter यार आप देखिये कि हमारा्य जो एक्स है वह पुक्रै लागे है इंफिनिटी और हमारा X कहां तक आना है R पे तो यह निकि आपको अपने लिमिट्स समझ आ गई है कि आपका जो यह X जो डिस्प्लिस्मेंट है जो यह पोजिशन वेक्टर है यह इंफिनिटी पे पहले है और इसने कहां पर आना है R पे आना है बोलो ठीक है तो आप लोग नहीं जा करना ह इसलिए हां पर क्या आगा साइन क्या आएगा माइनस ठीक है अब पहले कि लेकर तो कोई वर्क निकरना पड़ा सेकंड वाले कि आपको वर्क करना पड़ेगा सेकंड वाले का वर्क और भाहिया ने तुमको सिखाया यह f.dx4.d displacement और x की वेल्व कहां से नहीं तक है इंफि और x2-dx और r से लेके यह अरो गया सब्सक्राइब यह इंफिनिटी से लेके आर हो गया तो वर्क और जीवन कितना अगया मैने जी पोला यहार सब्सक्राइब करेंगे तो वर्क ऑफ ग्राविडेशनल फोर्स कितना आ जाएगा सब्सक्राइब करेंगे तो डबलू जीवन की वैल्लिव आएगी जी एम वन एम टू अपॉन अब लोगों थोड़े पहले बताया कि जब चेंज निकालेंगे वह तो सारे वर्क का सम होगा और उसमें क्या होगा माइनस तो जहां चेंज जो हम एनर्जी निकालेंगे जो हमें में तो में अर्जी निकालें नग्य जो होगा वह नेगेटीव होगा क्या होगा नेगेटीव होगा किसका सारे रुक हमने कौन कॉन से बर किया पहला राता हमने क्या किया जी sık कि जी हैंदिए हम और और under up1 अपॉन Are सब सामड़ंगे डिल्टा यू चैंज इन फिर देखे ह हम कहां से ले कि आए इंफिनिटी से और किसी पॉइंट तक तो यानिकी एनर्जी हमारे पॉइंट की माइनस एनर्जी किसकी इंफिनिटी की डिल्टा यूप एसे लए सकते हो यह तो यह तो मैंने चाहिए इस नेगटेब साइन को आप तो आपने सिस्टम को तोड़ना है तो आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी अगर एनर्जी पॉज़िव होती ना तो यह मास कहीं भार फेक के मारता है जैसे आप एक स्ट्रिंग में पत्थर बांती घुमाते है ना जैसे पत्थर खुलता है पत्थर बाहर गिरता है ना तो आपने बस यह ध्यान रखना है कि नेगेटिव अनर्जी मीन्स बांड़ेग और इसका तो कॉजी जो फोर्स है वो अट्राक्टिव फोर्स है इसलिए आप दिख सकते हैं कि जो बार कियो नेगेटिव आया नेकिए इन दोनों मास के बीच में कैसी फोर्स होगा अट्रा और सबसेये को भी वर करना होता है क्या नहीं सब तक के लिए जैंद